Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप अभी तक फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। टाटा पावर पे मैं आपको अपना पिछला वीडियो में अपडेट दिया था, फर्स्ट जून पे अपडेट दिया था दोस्तों। मेरे टारगेट 222 है। अगर आप एक सेफ ट्रेडर बुक प्रॉफिट करना चाहते हैं तो 218 पे निकल जाइए, पर मैं कंप्लीटली सजेस्ट करूंगा स्टॉक के अंदर ब्रेकडाउन लेवल है, स्टॉक सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा, जिसका हमारा ब्रेकडाउन लेवल 223.45 पैसा है, जिधर आप 222 पे कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग कर लो, क्योंकि हमारा जो डिविडेंड देने वाला है स्टॉक, डिविडेंड का आप लोगों को ओवरबॉट रैली देखने को मिलेगा, ये मैं आपको बताया था दोस्तों। अभी मैं आपको मैट्रिक्स सीरीज पे एनालिसिस करके बताने वाला हूं, क्योंकि मैं मैट्रिक्स सीरीज पे कई समय से बात करता हूं। कभी मैट्रिक्स सीरीज आरएसआई, अभी मैं आरएसआई भी लगाऊंगा, अब यहाँ पे आरएसआई भी आपको भी सीखने का इसके अंदर चांस मिलेगा दोस्तों। आरएसआई कभी भी यहाँ पे देखो ओवरबॉट है और यहाँ पे स्टार मार्क इंडिकेशन है, इसका मतलब कि ये परफेक्ट सेलिंग है, इसके ऊपर बाइंग नहीं हो सकता। अगर इसके ऊपर बाइंग हो रहा है तो यहाँ पे बायर ट्रैप करके स्टॉक फॉल करेगा, ये इंडिकेशन होता है, राइट। अभी उसके बाद अगर आप देखेंगे कभी-कभी आरएसआई ऊपर जा रहा है, ओवरबॉट नहीं हो रहा है, जब जब यहाँ से ट्रेंड सीरीज चल रही है रिवर्सल एंड अपर ट्रेंड, उसी के बेसिस पे अगर आप यहाँ पे देखेंगे, अभी यहाँ पे स्टार मार्क इंडिकेशन आ चुके हैं, आप देख सकते हैं मैट्रिक्स सीरीज में स्टार मार्क इंडिकेशन आ चुके हैं, स्टॉक ओवरबॉट है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है स्टॉक अगर इस प्राइस के ऊपर कौन से भी प्राइस पे जा रहा है तो स्टॉक के अंदर बायर ट्रैप होगा। क्या होगा? बायर ट्रैप होगा। डिविडेंड के लिए रैली आएगा और यहाँ पे बायर ट्रैप होगा, ये इसका कहना है। तो मेरा सजेशन आपसे ये है, नेक्स्ट टारगेट मैं कुछ भी देने वाला नहीं हूं अपने टाटा पावर में दोस्तों, और टाटा पावर के अंदर करेक्शन आने वाली है, तो मैं बस इतना सजेस्ट करूंगा कि आप सेफ हो जाओ। अभी मैं थोड़े लेवल्स ड्रॉ करूंगा, उस लेवल्स के हिसाब से आप बैठ जाना, ठीक है। अभी आगे एनालिसिस में जाने से पहले ये मेरा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपके पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक नेगेटिव है, पॉजिटिव है और आपको समझ में नहीं आ रहा है क्या करना है नहीं करना है, तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो और मेरे से आप डायरेक्ट बात भी कर सकते हो दोस्तों। अभी मैं लेवल्स ड्रॉ करूंगा। लेवल्स है हमारे यहाँ के जो आज टाटा पावर रिजेक्ट हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हो टाटा पावर रिजेक्ट हुआ है। अभी टाटा पावर के अंदर अगर बायर ट्रैप करना है, बायर ट्रैप करने के लिए आगे रैली लेके जाना है तो ये 231 तक का रैली ले सकता है, 231 तक का यहाँ पे रैली ले सकता है और इसके अंदर बायर ट्रैप होगा। क्या होगा? बायर ट्रैप। जानबूझ के बायर ट्रैपिंग के लिए यहाँ पे वैल्यू बढ़ाया जाएगा, ट्रैप करेगा, सस्टेन करेगा, फॉल करेगा। अब ये जो फॉल जो है ये आपको 3 से 4 महीने तक अटका के रखेगा दोस्तों। तो मेरा सिंपल सजेशन है, इस ट्रैप में मत फंसो, क्योंकि ये यहाँ से भी सेलिंग दे दे, यहाँ से भी सेलिंग दे दे या यहाँ से भी सेलिंग दे दे। मैं सजेस्ट करूंगा कि हमारे टारगेट अचीव हो चुके हैं, मैं होल्ड करने की एक रुपए की भी सजेशन नहीं देता दोस्तों। ये था मेरा एनालिसिस टाटा पावर पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.